आज मैंने बनाया है दाल और चावल का इस्तेमाल करके बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। बच्चों से लेकर बड़ों तक ये सबको बहुत पसंद आता है। चलिए इसको बनाते हैं। सबसे पहले एक बड़े से बाउल में डालेंगे हम एक कप चावल। ये मैं रेगुलर चावल जो घर में इस्तेमाल करती हूँ वही ले रही हूँ। और डाल दूँगी आधा कप धुली हुई उड़द की दाल। पानी डालकर इसको हमें छः से सात घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ देना है। सात घंटे बाद Dal Chawal हमारे फूल गए हैं। इसको हम अच्छे से पानी से धो लेते हैं और इसके पानी को हटा देते हैं। हटाने के बाद इसको डालूँगी मैं एक ग्राइंडिंग जार में। साथ ही साथ डाल दूँगी एक कप पानी और इसको हमें अच्छे से पीस लेना है, यानी इसका महीन पेस्ट बना के बाउल में रखना है। तो इसी तरीके से मैंने सारी बची हुई दाल को भी पीस के रख लिया है। दाल पीसने के बाद चम्मच से ऐसे इसको अच्छे से चला देंगे और अब मैं इसमें डाल देती हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। थोड़े से मसाले डालूँगी क्योंकि मैं ये जो नाश्ता एकदम हेल्दी बना रही हूँ तो बहुत ज़्यादा इसमें मसाले नहीं डालूँगी। डालूँगी एक बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ा सा जीरा, साथ ही साथ डाल दूँगी थोड़ी सी हल्दी। नमक हम टेस्ट के हिसाब से डाल देते हैं और अब हम सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। मैंने इसमें कोई भी मिर्च ऐड नहीं की है, आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं क्योंकि बनाने के बाद मैं इसको हरी चटनी के साथ सर्व करूँगी तो चटनी में मैंने प्रॉपर मिर्च डाली है। और अगर आप चटनी का वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएँ, मैं आपको जल्द ही चटनी का वीडियो शेयर करूँगी। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। मिक्स होने के बाद अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक पैकेट इनो। इनो से ये जो नाश्ता है अच्छे से फूलेगा और सुपर सॉफ्ट बनेगा। बहुत ज़्यादा नहीं चलाएँगे, बस इतना मिक्स करेंगे कि इनो अच्छे से मिल जाए। बैटर बन के रेडी हो चुका है। अब लिया है मैंने यहाँ पर ये अप्पे पैन। इसको गर्म होने के लिए रखा और इसमें दो चम्मच तेल डालकर अच्छे से सांचों में भर देते हैं। पैन गर्म होने के बाद इसमें डाल देती हूँ मैं तैयार किया हुआ Dal Chawal वाला बैटर। सारे सांचों में हमें इसी तरीके से बैटर को अच्छे से भर देना है। बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे, बस एक एक चम्मच भर के हम बैटर डालेंगे क्योंकि नाश्ता है अच्छे से फूलता है, अगर ज़्यादा भर देंगे तो बाहर निकल आएगा। सारे सांचों में बैटर भरने के बाद एक चम्मच तेल को हम ऐसे सारे नाश्ते पर डाल देते हैं। कवर करके दो से तीन मिनट तक इसको हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। तीन मिनट हो गए हैं, चलिए इनको हम पलट लेते हैं। तो एकदम हल्के हाथों से पलटेंगे क्योंकि अभी ऊपर की तरफ से ये कच्चा रहता है, तो अगर आप जल्दी जल्दी ऐसे पलट देंगे फटाफट से तो ये इसकी डिज़ाइन ख़राब हो जाएगी। पलटने के बाद दो मिनट के लिए इसको हम फिर से और पकाएँगे। दो मिनट बाद हमारा सुपर टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हो गया है। इस नाश्ते को आप चटनी, टमाटो केचप किसी के साथ भी खा सकते हैं। सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके मैं और नाश्ता बना के रख लेती हूँ। कैसा लगा आज का आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताना और आपके घर में सबको ये रेसिपी कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट करके बताना। मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।